आ, लेकिन इस बीच एक और बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं क्योंकि सरदार शहर उपचुनाव के नतीजे आ रहे हैं। शुरुआती रुझान में कांग्रेस आगे है। पहले दौर में करीब 3000 वोटों की बढ़त। राउंड वन की मतगणना में कांग्रेस को छह वोट मिले, बीजेपी को तीन वोट मिले। दूसरे जो राउंड की गिनती वो भी चल रही है, उसमें भी कांग्रेस पार्टी बहुत आगे नजर आ रही है। तो ये इस वक्त की अपडेट आपको दे दें, सरदार शहर चूरू विधानसभा के उपचुनाव के नतीजे जो आ रहे हैं उससे जुड़ी हुई जो अनिल शर्मा कैंडिडेट है कांग्रेस पार्टी के, वो आगे हैं शुरुआती रुझानों में। बीजेपी नंबर दो पर है और नंबर तीन पर आरएलपी है। ऐसी जानकारी मिली कि शहरी जो क्षेत्र है वहां के अभी ईवीएम्स खुले हैं और वहां की काउंटिंग जो हो रही है, क्योंकि कई राउंड तक ये सिलसिला चलता रहता है और जो मौजूदा वक्त में जो ये राउंड चल रहे हैं उसमें कांग्रेस पार्टी आ, जैसी उम्मीदें थी उसी उसी हिसाब से प्रदर्शन करती यहाँ पर नजर आ रही है। पहले राउंड में करीब करीब छह हजार नौ सौ तिरपन वोट यहाँ पर कांग्रेस के कैंडिडेट को मिले हैं अनिल शर्मा को, और जो दूसरा राउंड है वो भी चल रहा है, उसमें भी जो है कांग्रेस पार्टी को बढ़त है। अब ऐसे में देखने वाली बात ये होगी कि जैसे जैसे ये दिन चढ़ेगा वैसे वैसे ये आंकड़े भी बदलेंगे और जो फिगर्स बदल रहे हैं वो भी हम तेजी से आप तक पहुंचा रहे हैं। राउंड वन में जो टेबल पर जो ईवीएम रखी गई उसमें कांग्रेस पार्टी वो करीब करीब सात हजार वोट उसको मिलते हैं। ये लगातार ये जो तस्वीरें आ रही वो अपने आप में बड़ी चीज है, क्योंकि सरदार शहर उपचुनाव बेहद अहम था और सभी की निगाहें इस पर टिकी हुई थी। सभी की निगाहें इसलिए टिकी हुई थी क्योंकि लगातार कांग्रेस पार्टी भारत जोड़ो यात्रा में भी शामिल है और इस बीच में सरदार शहर का उपचुनाव, क्योंकि दोनों तैयारियां एक साथ करनी थी, उसके बावजूद जो है अनिल शर्मा ने यहाँ पर जबरदस्त प्रदर्शन किया। प्रदर्शन क्या किया आप ये देखिए कि पहले जो राउंड है, पहले राउंड में कांग्रेस पार्टी वो काफी तेजी से आगे गई है और तीन हजार से ज्यादा वोटों का फासला ये अपने आप में बहुत मैटर करता है किसी भी विधानसभा के, विशेष तौर पर उपचुनाव में। अब ऐसे में जिस सिंपथी की बात हो रही थी, क्योंकि अनिल शर्मा के पिताजी जो हैं भंवरलाल शर्मा जी, उनके निधन के बाद ये सीट खाली हुई और जब ये सीट खाली हुई तो यहाँ पर हुआ उपचुनाव, और उपचुनाव में जिस तरीके की एक्सपेक्टेशंस रहती हैं, सिंपथी वोटों की लहर की बात जब होती है, कुछ वैसा ही यहाँ पर चीजें नजर आ रही हैं। बीजेपी जो है वो फिलहाल वक्त में नंबर दो पर, लेकिन आरएलपी एक वो पार्टी जिसकी बहुत ज्यादा चर्चा रहती है किसी भी उपचुनाव में और चुनाव में, क्योंकि आरएलपी ने बहुत दावे किए, हनुमान बेनीवाल बहुत आक्रामक नजर आए, लगातार घेरते नजर आए बीजेपी और कांग्रेस को। लेकिन इस बीच आपको बता दें कि अब जो तीसरे स्थान पर आरएलपी नजर आ रही है, क्या वो ग्रामीण क्षेत्रों के जब ईवीएम खुलेंगे तो क्या वो बढ़त बनाएगी? क्या जैसे एक्सपेक्टेशंस लोग कर रहे थे क्या वो चीजें यहां पर नजर आएगी? तीसरे राउंड में के मतों में सात हजार आठ सौ, देखिए एक और अपडेट आ गया, अशोक पिंचा अभी भी दूसरे स्थान पर बने हुए, आरएलपी अभी भी तीसरे स्थान पर बनी हुई है। एक और अपडेट इस वक्त सुर्खियों में बड़ी खबर इस वक्त हम आपको बता रहे हैं, सरदार शहर उपचुनाव का जो रण है उससे जुड़ी एक और बड़ी अपडेट आप जान लीजिए, देख लीजिए। शुरुआती रुझान में कांग्रेस आगे है, तीसरे राउंड की गिनती चल रही है और सात हजार आठ सौ मतों से कांग्रेस आगे है। एक तरफा लीड लेती हुई यहां पर कांग्रेस पार्टी। पहला राउंड, दूसरा राउंड छोड़िए, तीसरे राउंड तक बात आ गई है और तीसरे राउंड की जो अपडेट हो आपको बता दें, करीब करीब आठ हजार वोटों से कांग्रेस पार्टी के कैंडिडेट अनिल शर्मा लीड कर रहे हैं। नंबर दो पर पिंचा है जो कि बीजेपी के कैंडिडेट है, नंबर तीन पर लालचंद मुंड जो कि आरएलपी के कैंडिडेट है। रौनक व्यास हमारे सहयोगी ज्यादा जानकारी इस पर देंगे। रौनक, तीसरे राउंड तक पहुंच गई है गिनती, अपडेट बताइए फटाफट, क्या है मामला?
जी बिल्कुल, देखिए जो रुझान हमारे पास आ रहा है 7,800 वोटों से कांग्रेस जो है, कांग्रेस के अनिल शर्मा आगे चल रहे हैं, दूसरे नंबर पर बीजेपी और तीसरे नंबर पर आरएलपी है।
हम्म
लेकिन देखिए सबसे बड़ी चौंकाने वाली खबर मैं बता दूं, खबर यह है कि बीजेपी और आरएलपी के बीच में जो मार्जिन है वो बहुत कम है, बहुत कम मार्जिन है।
जी
यानी आप देखिए कि हनुमान बेनीवाल और भाजपा के जो कैंडिडेट है उनके बीच में मार्जिन बहुत कम है। हालांकि कांग्रेस बहुत आगे चल रही है और तीसरे पायदान पर हनुमान बेनीवाल की जो आरएलपी है बीजेपी से दूसरे पायदान पर है। लेकिन जो जानकारी हमारे पास है वो ये कि 7,800 वोटों से तीसरे राउंड के साथ ही कांग्रेस आगे चल रही है। यानी कुल मिलाकर कांग्रेस का पलड़ा लगातार भारी होता नजर आ रहा है। लगातार आप देखिए बढ़त बनाते हुए कांग्रेस नजर आ रही है। पहले राउंड में 3400 वोटों से आगे थी, दूसरे राउंड में 4500 और तीसरे राउंड में 7800, यानी एक बड़ा मार्जिन, एक बड़ा मार्जिन, बड़ा गैप जो है कांग्रेस और बीजेपी के बीच में आ गया है। और कहीं ना कहीं देखिए उससे उसके साथ साथ सबसे बड़ी चौंकाने वाली खबर यह है कि कांग्रेस, बीजेपी और आप देखिए आरएलपी के बीच में जो वोटों का जो जो गैप है वो बहुत कम है, बहुत कम गैप है। और ये कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए कोई अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि आप देखिए आप बड़े बड़े मुद्दों के को लेकर जनता के बीच में पहुंचते हैं, साथ ही साथ आप ऐसे कैंडिडेट को उतारते हैं जो जो विधायक को 2008 में हरा के आते हैं। वरिष्ठ आप नेता है अशोक अशोक पिंचा जो है वरिष्ठ नेता है बीजेपी के, लेकिन जो लालचंद मूंड है आरएलपी के, उनके सामने बड़े नेता के तौर पर अशोक पिंचा को देखा जाता है। लेकिन अब आप देखिए जिस तरह से राउंड बढ़ते जा रहे हैं उसमें कांग्रेस तो बढ़त बना ही रही है, लेकिन बीजेपी और आरएल की आरएलपी के को लगभग बराबर से वोट जो है वो मिलते हुए नजर आ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि जो दावे किए जा रहे थे कि बीजेपी तीसरे पायदान पर ना चली जाए, तो ये कहीं ना कहीं लगातार जो वोटिंग जो काउंटिंग हो रही है उससे ये साफ होता नजर आ रहा है कि कहीं बीजेपी तीसरे तीसरे स्थान पर तो नहीं चली जाएगी, क्योंकि जिस तरह से वोटों में अंतर है दोनों पार्टियों के कैंडिडेट के बीच में वो बहुत कम है।
जी। जी
हालांकि देखिए कांग्रेस के अनिल शर्मा ने बढ़त बनाई है और एक बड़ी बढ़त बनाई है, और इसी तरह से अगर बढ़त बनती रही तो कांग्रेस की जीत भी निश्चित तौर पर दिखती हुई नजर आ रही है। जी
रौनक, 8000 वोटों की करीब करीब जो बढ़त है वो अपने आप में बहुत बड़ी बढ़त मानी जाती है, विशेष तौर पर उपचुनाव में। अब ऐसे में ये बात तय मानी जा रही है या मान लिया जाए कि अब जो लड़ाई हो नंबर दो तीन के लिए होगी। अब ऐसे में कौन वहां का नंबर दो पर रहेगा, कौन नंबर तीन पर रहेगा, क्योंकि देखिए तीसरे राउंड तक की बात अभी गई है और जैसा कि आप बता रहे कि मार्जिन बड़ा कम है आरएलपी और बीजेपी के बीच में, बड़ी पतली सी लाइन है। अब ये माना जाए कि जैसे जैसे ये चरण आगे बढ़ेंगे, काउंटिंग के जो प्रोसेस आगे बढ़ेगा, ऐसे में ग्रामीण क्षेत्रों के जब ईवीएम खुलेंगे तो वहां पर आरएलपी कहीं ना आगे ना निकल जाए बीजेपी से।
जी बिल्कुल, ये बेहद चिंता वाली बात है बीजेपी के लिए, क्योंकि देखिए बीजेपी दावा कर रही है प्रदेश में सत्ता में वापस आने के बड़े बड़े दावे जिस तरह से सतीश पूनिया और उनके बड़े कद्दावर नेता लगातार करते आ रहे हैं, लेकिन अगर उपचुनाव में अगर बीजेपी तीसरे पायदान पर रहती है, अगर कम वोट मिलते हैं, तो ये कहीं ना कहीं बड़ा सवाल खड़ा हो जाएगा।
जी
आखिर बीजेपी के जो बड़े नेता हैं उन पर उन, उनको सवाल देना सवाल का जवाब देना भारी पड़ सकता है। हालांकि देखिए जिस तरह से लगातार वोटों की गिनती हो रही है, जिस तरह से रुझान सामने आ रहे हैं, वो कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए तो चिंता बढ़ाने वाली बात है, क्योंकि अब जिस तरह का बड़ा गैप जो है पहले और दूसरे जो जो कैंडिडेट के बीच में हुआ है वो आठ हजार के करीब हुआ है और लगातार ये बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में ये कहा जा सकता है कि अब दूसरे और तीसरे के बीच में जो है वो कैंडिडेट्स के बीच में ये ये कहीं ना कहीं देखिए चिंता वाली बात है कि क्या बीजेपी तीसरे नंबर पर आ जाएगी, ये, ये कहीं ना कहीं सोचने वाली बात तो जरूर है। लेकिन देखिए अगर आरएलपी दूसरे पायदान पर रहती है और बीजेपी तीसरे पायदान पर रहती है तो कहीं ना कहीं बहुत बड़ा सवाल खड़ा हो जाएगा, क्योंकि क्योंकि देखिए इस चुनाव के बाद अब सीधा एक साल के बाद जो है वो विधानसभा के चुनाव होने हैं, विधानसभा के नतीजे आने हैं और जिस तरह से कांग्रेस ये दावा कर रही है कि हम ये पांच साल की जो परिपाटी है, एक पांच साल बीजेपी पांच साल कांग्रेस की, उसको तोड़ेंगे, एक बार फिर सत्ता में लौटेंगे, जिस तरह से अशोक गहलोत ने दावा किया है।
जी।
लेकिन बीजेपी कह रही है कि जो परिपाटी बनी आ रही है उसको कायम रखते हुए हम लोग फिर से सत्ता में लौटेंगे। लेकिन जिस तरह के उपचुनाव में बीजेपी के नतीजे सामने आ रहे हैं उस, उसको देखकर ये तो नहीं कहा जा सकता कि जो बड़े बड़े दावे किए जा रहे हैं वो कहां तक पहुंचते हैं।
हम्म।
लेकिन अभी फिलहाल जो है बड़ी खबर ये है कि आठ हजार वोटों के करीब जो है कांग्रेस आगे चल रही है, बीजेपी और आरएलपी के बीच में बहुत कम मार्जिन है। जी
पिंचा साहब का इंतजार लंबा होता नजर आ रहा है रौनक, आ, लेकिन बड़ी चीज ये है कि आ, एक चीज और मैं आपसे समझना चाहूंगा, चूंकि आप ग्राउंड पर रहे, आपने पूरा इलेक्शन कवर किया है डे वन से। अब ऐसे में जिस तरीके का प्रचार हमने कांग्रेस की तरफ से देखा, क्योंकि वहां पर बड़े बड़े मंच सजाए गए, मुख्यमंत्री साहब वहां पर पहुंचे, तमाम बड़े लीडर्स वहां पर नजर आए एक मंच पर, आरएलपी ने धुआंधार प्रचार किया, वो हमने देखा किस तरीके से आक्रामक तेवर दिखाए हनुमान बेनीवाल ने। क्या बीजेपी ने गंभीरता से नहीं लिया इस उपचुनाव को, इसलिए नतीजे आ रहे हैं?
देखिए जिस तरह के नतीजे शुरुआती तौर पर हमारे सामने आ रहे हैं, तीसरे राउंड के बाद जो नतीजे आ रहे हैं उसको देखकर ये जरूर कहा जा सकता है कि जो कांग्रेस का गढ़ रहा है सरदार शहर और जिस तरह से भंवरलाल शर्मा का एक वर्चस्व रहा है यहाँ पर, या सिंपैथी कह सकते हैं, उसका कहीं ना कहीं लाभ तो देखो कांग्रेस को मिलता हुआ साफ तौर पर नजर आ रहा है।
जी हम्म जी
क्योंकि देखिए अशोक गहलोत खुद यहाँ पहुंचे, दो बड़ी सभाएं सरदार शहर में उन्होंने की, गोविंद सिंह डोटासरा पहुंचे, पूरे संभाग के जो बड़े मंत्री हैं, नेता हैं, उन तमाम लोगों को यहाँ पर भेजा गया।
बिल्कुल,
भंवरलाल शर्मा की खुद की छवि रही है, उनके बेटा बेटे अनिल शर्मा खुद सक्रिय तौर पर राजनीति में कांग्रेस के लिए काम करते रहे हैं। तो कहीं ना कहीं देखिए सारे चीजों का मिश्रण जो है वो कांग्रेस के पक्ष में जाता हुआ नजर आ रहा है। जिस तरह से आपने कहा कि कहाँ कमी रह गई बीजेपी की तरफ से, तो ये जरूर कहा जा सकता है कि देखिए जिस तरह से पिछले चार साल में इतिहास रहा है उपचुनावों को लेकर के बीजेपी का, शायद वही फिर से रिपीट होता हुआ नजर आ रहा है यहाँ पर जिस तरह से आंकड़े सामने आ रहे हैं।
अभी प्राप्त रुझानों के अनुसार
जी जी
लेकिन इस बीच में ये ये अप्रत्याशित नतीजे या अप्रत्याशित जो संख्या वोटों के निकलकर सामने आरएलपी के आ रही है, उन्होंने ऐसा कौन सा जादू कर दिया कि ये सिंपैथी वाली जो बात है वो कांग्रेस के पक्ष में जा रही है, लेकिन आरएलपी जो इतनी मजबूत कैसे होती जा रही है, विशेष तौर पर इस सीट पर?
अनिल कुमार शर्मा आगे चल रहे हैं सात हजार आठ सौ चौंतीस मतों से आगे चल रहे हैं। दूसरे नंबर पे तीसरे नंबर पे अशोक कुमार बारह हजार सात सौ
नया अनाउंसमेंट भी हो रही साथ साथ में।
बिल्कुल देखिए आप हनुमान
सैंतीस मत।
हाँ
बेनीवाल हनुमान बेनीवाल के तमाम जो भाषण है या जो बयान है उन पर आप नजर
जी।
लालचंद मोट ग्यारह हजार चार सौ चालीस और अशोक कुमार तीस हजार पाँच सौ सत्तावन।
डालेंगे तो आप समझने की कोशिश करेंगे कि हनुमान बेनीवाल ने साफ तौर पर कहा कि वो पूरा विधानसभा चुनाव लड़ेंगे, दो, दो सौ सीटों पर अपने कैंडिडेट्स उतारेंगे। तो जो उनका कॉन्फिडेंस लेवल है उसको आप समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि निश्चित तौर पर जो ये बेल्ट है पश्चिमी रेगिस्तान का, नागौर, बीकानेर, चूरू, गंगानगर और ये जो पूरा बेल्ट है, आप देखिए बाड़मेर और ये जो इलाका है,
अभी अभी प्राप्त ताजा रुझानों के अनुसार अनिल कुमार शर्मा आगे चल रहे हैं आठ हजार चार सौ पिचासी मतों से।
जी।
उन पर कहीं ना कहीं हनुमान बेनीवाल बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं, बहुत ज्यादा आप देखिए विजिट्स कर रहे हैं और लोगों के बीच पहुंच रहे हैं। आप देखिए बीकानेर में लगातार वो आ, लोगों के बीच पहुंच रहे हैं। पिछले दिनों आपने देखा होगा जिस तरह से बीजेपी के पूर्व मंत्री रहे और कद्दावर नेता रहे देवी सिंह भाटी ने निश्चित तौर पर साफ तौर पर यह कह दिया कि वो आरएलपी के साथ खड़े हैं, इस तरह की बात उन्होंने बयान दे दिया। तो कहीं ना कहीं आप देखिए जो बीजेपी से बगावत कर बैठे नेता कहें या जिन लोगों ने जिन्होंने जिनको पार्टी से निकाला गया, उन्होंने कहीं ना कहीं बैकडोर से सपोर्ट भी किया है कहीं ना कहीं आरएलपी को। तो कहीं ना कहीं आप देखिए कि जिस तरह से समीकरण बन रहे हैं चुनावों को लेकर के, हनुमान बेनीवाल लगातार लोगों के बीच पहुंचे, एक ही दिन में आठ सभाओं को संबोधित किया हेलीकॉप्टर के जरिए। तो आप, आप ये मान के चलिए कि अगर एक उपचुनाव में एक विधानसभा सीट को लेकर अगर आरएलपी के जो प्रमुख है हनुमान बेनीवाल लगातार इस तरह से धुआंधार प्रचार करते हैं तो आप सोच सकते हैं कि उसके पीछे कोई ना कोई रणनीति है और उस रणनीति का रिजल्ट भी अब नतीजों के साथ सामने आने लग गया। आप देखिए जिस तरह से बीजेपी और आरएलपी के बीच में बहुत कम मार्जिन जो दिखाई दे रहा है वो कहीं ना कहीं ये संकेत दे रहा है कि देखिए आरएलपी भी अब इन इलाकों में जो है अपना वर्चस्व धीरे धीरे बढ़ाती हुई नजर आ रही है। जी
अभी अनाउंसमेंट कुछ हो रही थी रौनक, अभी अनाउंसमेंट कुछ हो रही थी, क्या है अपडेट, क्या है हेर फेर वोटों में अदला बदली?
नहीं नहीं बिल्कुल देखिए जो अनाउंसमेंट जो अंदर से की जा रही थी वो, वो हम सबसे पहले ब्रेक कर चुके हैं। जो 7,800 वोटों की हम लोग लगातार जानकारी दे रहे थे उसी का अनाउंसमेंट अब हो रहा था, क्योंकि देखिए जिस तरह से हमारे सहयोगी अंदर मौजूद है वो लगातार पल पल की जानकारी हमें दे रहे हैं और हम अपने दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं कि देखिए सबसे पहले चुनाव के नतीजे आपको मिलेंगे जी राजस्थान पर।
जी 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 हम्म
तो कहीं ना कहीं लगातार हम लोग अपडेट दे रहे हैं और अभी का अपडेट फिलहाल यही है कि कांग्रेस लगातार बढ़त बना रही है।
जी बिल्कुल।
तीसरे राउंड के साथ आठ हजार के करीब वोटों से कांग्रेस आगे चल रही है। दूसरे नंबर पर बीजेपी के अशोक पिंचा है और तीसरे नंबर पर आरएलपी है। तो कहीं ना कहीं लगातार जिस तरह से राउंड बढ़ते जा रहे हैं और कांग्रेस की जो है लगातार जो है बढ़त बनती जा रही है और ये कहा जा सकता है कि अगर इसी तरह से
अच्छा रौनक, कितने कितने टोटल राउंड है, कितने राउंड की गिनती होनी है वोटों के आधार पर, क्योंकि ये चीजें तय होती हैं, अब कितने राउंड गिनती होगी, कितने राउंड के बाद माना जाए कि रुझान नतीजे में कन्वर्ट हो जाएंगे?
अभी तक प्राप्त रुझानों के अनुसार अनिल कुमार शर्मा आगे चल रहे हैं आठ हजार सात सौ छिहत्तर मतों से।
रौनक।
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए एक अपडेट मेरे पास आ रहा है, 8700 वोटों से कांग्रेस आगे चल रही है। अब अभी की सबसे बड़ी ब्रेकिंग खबर दे रहा हूं, 8700 वोटों से कांग्रेस आगे चल रही है।
जी।
यानी देखिए जिस तरह से काउंटिंग बढ़ती जा रही है, कांग्रेस का मार्जिन भी बढ़ता जा रहा है दोनों पार्टियों से, आरएलपी और बीजेपी से। तो ये कहीं ना कहीं कांग्रेस को ये कहा जा सकता है कि जीत की तरफ ले जाती हुई नजर आ रही है, क्योंकि लगातार आप देखिए आंकड़ों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है।
ठीक है रौनक, ठीक है, नहीं नहीं आंकड़ों में बढ़ोतरी हो रही है और सबसे पहले आप लगातार हम तक अपडेट पहुंचा रहे हैं, आप अपडेट पहुंचाते रहिए।
जी।
आप अभी फिलहाल के लिए बहुत शुक्रिया आपका।